Hey friends, welcome in educational channel by Ritashu. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम सीखने वाले हैं ऐड द फॉलोइंग fractions. जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ लिखा है ऐड द फॉलोइंग fractions, और fractions कितने हैं? One two three four five six. आज हम ऐड करने वाले हैं सिक्स fractions को एक साथ। फर्स्ट फ्रैक्शन है हमारा वन बाई ट्वेंटी, सेकेंड है हमारा टू बाई ट्वेंटी, थर्ड है हमारा थ्री बाई ट्वेंटी, फोर्थ है हमारा फोर बाई ट्वेंटी, फिफ्थ है हमारा five by twenty and sixth again हमारा फर्स्ट की तरह सिमिलर है वन बाई ट्वेंटी। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ numerators one two three four five one different different हैं, लेकिन अगर आप देखें इनके denominators twenty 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 and twenty, तो सभी fractions के डिनोमिनेटर सेम हैं जो कि है ट्वेंटी। तो ये fractions कौन से fractions हैं? ये सभी fractions हैं like fractions. क्यों like fractions हैं? क्योंकि इन सब का डिनोमिनेटर ट्वेंटी है। अगर आपको पूरी फ्रैक्शन सीरीज सीखनी है तो पूरी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। अब वहाँ जाइए, पूरी फ्रैक्शन सीरीज सीखिए, types of fractions, mixed fractions, कैसे एक फ्रैक्शन को दूसरे फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया जा सकता है, कैसे ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं, each and everything about fractions. लेकिन फिलहाल हम सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। अब क्योंकि ये सभी के सभी like fractions हैं तो इसमें डिनोमिनेटर जो हमारा है twenty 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 twenty, इसको ऐड करने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। हम सिंपली यहाँ पे लाइन खींचेंगे और डिनोमिनेटर में लिख देंगे सिर्फ वन टाइम ट्वेंटी, ठीक है, क्योंकि ये सेम डिनोमिनेटर है, like fractions है। like fractions में हम डिनोमिनेटर को ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं करते, एज इट इज़ लिख देते हैं जो भी डिनोमिनेटर होता है। अब रही बात न्यूमरेटर्स की, तो वो हम ऐड करेंगे। पहला numerator है वन, देन है हमारा प्लस टू, देन है हमारा प्लस थ्री, देन है हमारा प्लस फोर, देन है हमारा plus five and last numerator है हमारा प्लस वन। तो हमने लिख लिया। अब यहाँ क्या करना है, डिनोमिनेटर को जो कि ट्वेंटी है अगेन एज इट इज़ लिख देना है और ऐड किसको करना है, न्यूमरेटर्स को।
One plus two is three, three plus three is six, six plus four is ten, ten plus five is fifteen and fifteen plus one is sixteen. तो ये आ गया हमारा सिक्सटीन बाय ट्वेंटी। अब आप देख सकते हैं सिक्सटीन बाय ट्वेंटी, सिक्सटीन और ट्वेंटी को हम टू से डिवाइड कर सकते हैं। एक कॉमन नंबर है टू, जिससे हम सिक्सटीन को भी डिवाइड कर सकते हैं और ट्वेंटी को भी। तो हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म या लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। टू एट जा सिक्सटीन, टू टेन जा ट्वेंटी। अब एट बाय टेन, एट और टेन को अगेन हम टू से डिवाइड कर सकते हैं। टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन। तो फाइनली ये जो आंसर हमारा आया है, ये क्या आया है हमारा, numerator में है फोर और डिनोमिनेटर में है फाइव। तो फोर बाय फाइव हमारा फाइनल आंसर आया है। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको पूरा दिखाती हूँ। ये है इसका सॉल्यूशन। कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर अच्छे से समझ में आया हो तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. May God bless you. Take care.